हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Tarun Trakin Tech में। तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एक CSC VLE हैं, कॉमन सर्विस सेंटर संचालक हैं, आप सभी को बता दें कि पीएम किसान सम्मान निधि योजना के माध्यम से एक बहुत बड़ी अपडेट आया है। जितने भी पीएम किसान सम्मान निधि योजना में रजिस्टर्ड फार्मर है, उन सभी का farmer certificate बनाना मैंडेटरी कर दिया है। ऐसे में आप एक CSC VLE हैं, CSC के माध्यम से आधार और ऑथेंटिकेशन के माध्यम से उन सभी किसानों का सर्टिफिकेट बना के आप दे सकते हैं और प्रत्येक सर्टिफिकेट पर आपको पचास रुपये का कमीशन भी मिलेगा। तो इस वीडियो में हम आप लोगों को कंप्लीट डिटेल बताने वाले हैं। वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक वॉच करें। तो वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है और इस पर आपको टाइप करना है NGSP portal और इसके बाद इंटर प्रेस करना है। तो स्क्रॉल करके नीचे आना है। यहाँ आपको नेशनल पोर्टल ऑफ इंडिया का वेबसाइट मिल जाता है, नेशनल गवर्नमेंट सर्विस पोर्टल, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो नेशनल गवर्नमेंट सर्विस पोर्टल का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाता है। इस पोर्टल को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के माध्यम से लॉन्च किया गया है। इस पोर्टल में जो है कोई भी या खुद से अपना farmer certificate के लिए ऑनलाइन कर सकता है, यदि वह CSC VLE नहीं है या CSC VLE है फिर भी और नहीं है फिर भी। ये सर्च का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर आपको सर्च करना है farmer certificate. तो इस प्रकार से जो है ऑप्शन आ जाता है। Gujarat farmer certificate, apply for certificate Madhya Pradesh, इसी प्रकार से जो है सारा स्टेट का यहाँ पे दिया हुआ है। तो अभी जो हम बताने वाले हैं तो ये मध्य प्रदेश के बारे में बताने वाले हैं। तो आपको इस पर क्लिक करना है, apply for certificate beginning a farmer Madhya Pradesh. जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं इस प्रकार से जो है ऑप्शन आ जाता है और यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलता है, एक एप्लीकेशन फॉर्म और अप्लाई फॉर सर्विस। तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म पे क्लिक करना है। तो इस प्रकार से जो है फॉर्म खुल के आ जाता है। इस फॉर्म को कंप्लीट भर देना है। सबसे पहले यहाँ आपको किसान का नाम टाइप करना है आधार कार्ड को देखते हुए। उसके बाद किसान का फादर्स का नाम इंटर करना है। इसके बाद यहाँ उसका फुल एड्रेस टाइप करना है। इसके बाद यहाँ पे राज्य सेलेक्ट करना है। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट, पिन कोड और नीचे मोबाइल नंबर। इसके बाद यहाँ आपको किसान की भूमि की जानकारी देना है। आपका भूमि किस ज़िले में है, तहसील कौन सा है, सारा यहाँ पे आपको गांव, हल्का का नाम, खाता संख्या, कुल रकबा, ये सारा डालने के बाद यहाँ आपको टर्म एंड कंडीशन पे टिक करना है। सारा चीज़ भर लेने के बाद नीचे आपको सबमिट का ऑप्शन मिलेगा और आपको सबमिट कर देना है। इसके बाद यहाँ आपको एक आधार कार्ड अपलोड करना है और इसके बाद एक ज़मीन का रसीद आपको अपलोड करना है। और इसके बाद यहाँ से जो जैसे आप सबमिट कीजिएगा तो आपका एक रिसीविंग जनरेट होके आ जाएगा। उस पर आपका एप्लीकेशन नंबर रहेगा और आपको पंद्रह दिनों के अंदर जो है तहसील में जाके वहाँ से जो है आपको अपना सर्टिफिकेट कलेक्ट कर लेना है। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।